समस्कार दोस्कों मेरा नाम है अदनु शर्मा और जहीं की इव्टू चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि फ्राइटपन इस्ट्रीम मशिन या जिसको कुछ लोग रोल आईस्टीम मशिन या थीजिस बोलते हैं इसके उपर ओर्यू बिस्केट के आइस्क्रीम चैसे बनती है अब हम आपको बताएंगे कि हमने इसके ने क्याक्य त्यार्यान चीए यह हमारे पास गूप जिसमें हमने 25% प्रेमिक्स एड़ान किया है जो की रोल प्रेमिक्स है यह हमारे पास आपको अप्लिबल मिर जाएगा यह है ओर्यू बिस्केट और यह है स्पैचिला अब हम आपको इंचेफ की लाइब आइस्क्रीम मशीन के उपर ओर्यू बिस्केट के रोल्स बनाकर दिखाएंगे यह पिंच शेफ की मैनिफेक्ट्रिक मशीन है जिसका डाया 20 इंच है जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आपको इंचेटेट से दिखा रही हूँ और यह पैन बिल्कुल फ्रोजन हो चुका है जो अब ओर्यू के रोल्स बनाने के लिए बिल्कुल तयार है रोल आइसक्रीम मशीन का टेंपरेचर माइनस 23 डिगरी तक जाता है जो की रोल बनाने के लिए एक परफेक्ट टेंपरेचर है अब हमारे शेफ कमल आपको ओर्यू बिस्किट के रोल्स बना कर दिखाएंगे यह कैसे और कितने यमी बनते हैं अब हमने हमारे शेफ कमल को यहां बुला लिया है जो आपको ओर्यू की रोल आइसक्रीम बना कर दिखाएंगे कमल स्टार्ट करें जैसा कि आप देख सकते हैं कमल ने दो ओर्यू बिस्किट लिये हैं और प्रेमिक्स एड़ किया हुआ मिल्क लिया है आपको थोड़ी पास चॉपिंग करनी है ताकि आपकी आइसक्रीम क्रिस्टलाइज ना हो और आपकी आइसक्रीम का फ्लेवर उभर कर आए आप पैन पर रोल आइसक्रीम के लिए इस पेस्ट को गोल या चोकोर शेप में भी लगा सकते हैं ताकि आपको रोल उतारने में आसानी हो अब कमल इसके उपर चॉकलेट सिरप एड़ान करने है जिससे की यह और ज्यादा चॉकलेटी और यम्मी हो जाएगी और लौथ चॉकलेट तौकलेट। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे रोल्स बिल्कुल तयार है सर्विंग के लिए और उपर से कमवल ने स्टॉबरी सिरप की गार्णिशिंग भी कर दिया है जो कि दिखने में बहुत यमी लग रहे हैं अब मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगी कि इनका टेस्ट कैसा है हमारी ओरियो फ्लेवर की रोल लाइस्ट्रीम फिल्कुल तयार है जो अब मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगी अंदर से चॉकले और उपर से स्टॉबेरी और ओरियो का फ्रेवर बहुत नजेजार है बहुत यमी और एक रिच फ्लेवर भरके आ रहा है है रावरी और छोटलेट का अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब की और वीडियो को लाइक कीजिए और comment में हमें जवाब दीजिए हम और किस-किस topics में वीडियो बना सकते हैं और या आपके जो कोई questions है वो हमसे पूछें हम उनका जवाब देने के लिए हमेशा तयार हैं धन्यवाद